अस्सलाम Next topic is binary addition and subtraction. तो इसमें हम Binary Addition देखेंगे और सब्ट्रैक्शन देखेंगे और बाइनरी डिजिट्स में वो होगा। बाइनरी सिस्टम में हम इस चीज़ को परफॉर्म करेंगे और इसमें टू और मोर हमें नंबर्स गिवन होंगे और उनको हमने बाइनरी में रहते हुए ऐड करना है और सब्ट्रैक्ट करना है और वो खुद भी बाइनरी में ही होंगे। और इसमें जो एडिशन के रूल्स हैं, एडिशन रूल्स में सबसे पहला रूल है कि zero plus zero is zero, zero plus one is one, one plus zero is one and one plus one is zero with carry one. तो कैरी वन का मतलब क्या है ये हम देख लेंगे, अभी इस चीज़ को समझ लेंगे। तो one plus one plus one is zero with carry one, okay, ये हम इसको समझते हैं। इसके बाद अगर one plus one equal zero with carry one है तो अगर थ्री डिजिट्स आ जाएँ वन में, ठीक है, थ्री वन्स आ जाएँ, अगर मतलब जो हम एडिशन कर रहे हैं उसमें थ्री नंबर्स आ जाएँ जिनकी एडिशन कर रहे हैं और वन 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 एक साथ आ जाएँ, तो यहाँ पे one plus one is zero ना with a carry one, carry one इधर गया तो zero plus one is again one. So ये कैरी वन अगर यहाँ पे कोई और डिजिट नहीं है इसके पीछे तो ये सिंपली यहाँ पे वन आ जाता है, वरना हम इसको लिखते हैं कि this is equals to one with carry one, ठीक है। जब ये एडिशन कर रहे होते हैं तो जैसे यहाँ पे वन प्लस वन, यहाँ पे one and zero, let's say इन दोनों की एडिशन कर रहे हैं तो one plus one is zero with a carry one mean कि कैरी यहाँ पे ट्रांसफ़र हो जाएगा, तो ये one plus one plus zero हो जाएगा ये केस। तो one plus one plus zero is zero again with a carry one, यहाँ पे कैरी जाएगा, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो हम लेट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये one plus zero plus zero is one again, तो ये ऐसे भी लिख सकते हैं या फिर वन ज़ीरो सिंपली भी लिख सकते हैं, तो ये ऐसे होता है। और यहाँ पे ये थ्री डिजिट ना भी हों फिर भी समटाइम्स ऐसे हो भी हो सकता है ना कि ऐसा नंबर हो, तो one plus one is zero, carry one, one plus one plus one is one one, okay. तो ये भी ऐसा भी केस आ सकता है। तो ये जो पांच बेसिक रूल हैं जिसमें जो डिफरेंट है ये तो फेमिलियर हैं हम इन सबसे, लेकिन ये one plus one is zero with a carry one and one plus one plus one is one with carry one, तो ये हमने यहाँ पे देख लिया और इसके कुछ problems देखते हैं और उसके बाद बाइनरी सब्ट्रैक्शन को हम देखते हैं। तो सबसे पहला प्रॉब्लम ये करते हैं और इसको ईजिली सॉल्व करने के लिए ये पहले इसको लिखते हैं क्योंकि ये लॉन्गर इन नंबर है, ज़ीरो वन वन वन, तो ये टू थ्री क्लास वाला काम, तो <laughs> इसमें ये फर्स्ट हमने लिखा और ये अब ये इसके नीचे हम लिखेंगे और इस डिजिट से स्टार्ट करेंगे और इस इस पॉइंट से, तो वन पहले ये वाला, फिर इसके बाद यहाँ ज़ीरो, फिर ये वाला वन, फिर ये ज़ीरो, फिर ये वन, ठीक है। इसके राइट से टुवर्ड्स लेफ्ट हम यहाँ पे ऐसे लिखना स्टार्ट करेंगे और इसको भी ऐसे ही लिखा है। तो सो that कि ये जो इनके एंड पॉइंट्स हैं ना, वो एक दूसरे के नीचे आने चाहिए। तो यहाँ पे हम इसको बिल्कुल वो कंप्लीट करने के लिए यहाँ पे ज़ीरो को लिख लेते हैं। और अब इसकी एडिशन करते हैं तो one plus one is zero with a carry one तो कैरी यहाँ पे गया। और ये one plus one plus zero है जो कि again one plus one is zero with a carry one तो one plus one plus one is one with a carry one और ये one plus zero plus zero is one one plus one ये अब आगे कैरी ट्रांसफ़र नहीं हुआ क्योंकि सिंपली वन आ गया। One plus one is zero with a carry one and one plus one plus zero is zero with a carry one. अगर कैरी वन है ना तो यहाँ पे भी ज़ीरो ज़ीरो लेट कर लिए। तो one plus zero plus zero is one तो ये भी कर सकते हैं या फिर one plus one is one zero simply ये भी कर सकते हैं। तो ये इसका Binary Addition है और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम to show that this is in binary system ठीक है, ये ब्रैकेट्स और इसकी सबस्क्रिप्ट में हमने टू लिख दिया। तो इसके अलावा जो प्रॉब्लम की जा सकती है वो one zero one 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 पाँच one and one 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 zero one and one. और इसको बिल्कुल सिमेट्रिक बनाने के लिए हमने इसके नीचे भी ज़ीरो लिख दिया। इसकी Binary Addition करते हैं तो one plus one is zero with carry one, one plus one plus one is one with carry one, ये again one with carry one, this is zero with carry one, one with carry one and one plus one is zero with carry one and this is again one zero. तो ये इसका आंसर हो गया। ओके, Binary Addition इसी तरह की सिंपल है जिसमें ये वाला रूल बस याद रखना है, ज़ीरो विद कैरी वन, ठीक है, और one plus one plus one is one with carry one, और कैरी वन मीन्स कि ये इससे नेक्स्ट डिजिट में उसके तरफ चला जाता है, ऐड हो जाता है। और सब्ट्रैक्शन में हम बोरो का वर्ड यूज़ करेंगे। बोरो का वर्ड यहाँ पे हमने इसको कैरी दे दिया, मतलब हमने इसको दान कर दिया वन नंबर, ठीक है। और सब्ट्रैक्शन में क्या होता है कि हम उससे उधार ले लेते हैं वन नंबर, ठीक है। जब मुश्किल आ जाए, जब कोई कमी आ जाए हमारे पास, तो तब हम उससे उधार ले लेते हैं, तो बोरो कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको दे रहे हैं, सब्ट्रैक्शन में उससे ले रहे होंगे, ठीक है। ये हम अभी सब्ट्रैक्शन का इससे नेक्स्ट करते हैं। मज़ीद प्रैक्टिस के लिए इन problems को सॉल्व किया जा सकता है।